अरत की सम्विधान में संसदिय शासन विवस्था को अपनाया गया है। इसमें राष्ट्रुपती कारेपालिका का सम्विधानिक प्रमुख होता है। अनुच्चेद बावन के अनुसार कारेपालिका की शक्तियां राष्ट्रुपती में नहेत रहती हैं। सम्विधान की अनुचेद 89 के अनुसाद राश्रुपती संसद का एक अंग होता है संसद के द्वारा पारित विधेक राश्रुपती के अनुमूदन के बाद ही कानून के रूप में स्थापित होता है संसति के सन्योक्त अधि वेशन में राष्ट्रपती का अभिभाषन इस व्यवस्ता का महत्यपून अंग होता है राश्ट्रुपती लोग सभा के लिए प्रतेक आमचुनाओं के बाद प्रतेक वर्ष के प्रतेक सथर की शुरुआत में एक साथ सम्वेत दोनों सभाव में विभाशन देते हैं और संसत को इस सथर के शुरू होने की वजह भी बताते हैं राश्ट्रुपति अपने अभिभाशन में सरकार के क्रिया कलापों की चर्चा करते हैं राश्ट्रुपति का ये अभिभाशन पक्ष और विपक्ष दोनों के लिए काफी महत्वपूर होता है इसमें सरकार की भावी योजनाओं पर प्रकाश डाला जाता है आज विशेश में बात करेंगे राश्ट्रपती के अभिभाशन से जुड़े तमाम पहलों पर तो आईए शुरू करते हैं आज का विशेश राश्ट्रपती के अभिभाशन से ही हर साल संसत की पहले सत्र की शुरूआत होती है इसके अलावा लोकसभा के लिए हाराम चुनाओं की बात संसत की पहले सत्र में राश्ट्रपती का अभिभाशन होता है दरसल हमारे सम्विधान में राश्ट्रपती के अभिभाशन की वेवस्था है राश्ट्रुपती के अभिभाशन के लिए सम्विधान में संसत के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक का प्रावधान है संसत की सनरचना, राश्ट्रुपती, राजिसभा और लोगसभा तीनों से मिलकर होती है हाला कि राश्ट्रपती किसी भी सदन के सदसे नहीं होते लेकिन राश्ट्रपती का अभिभाशन हमारी संसदिय प्रक्रिया का खास हिसा है संसद भारत संग की सर्वोच विधाई का है और भारतिय संसद ये प्रक्रिया में राश्ट्रपती के अभी भाशन की बेहद ही खास जगा है हमारे संविधान के अनुछेद 89 में संसद की विवस्था की गई है इसके मुताबिक संग के लिए एक संसद होगी जो राश्ट्रपती और दो सदनों से मिलकर बनेगी जिनके नाम राज्यसभा और लोकसभा होंगे इस तरह से राश्ट्रपती संसद का एक संगटक अंग है सम्विधान के अनुछेद 86 और अनुछेद 87 में राश्ट्रुपती के अभिभाशन के बारे में जिक्र है अनुछेद 87 में कहा गया है कि राश्ट्रुपती लोकसभा के लिए हर आम चुनाव के बाद पहले सत्र के शुरू होने पर और हर वर्ष के पहले सत्र की शुरुवात में एक साथ समवेद संसत के दोनों सदनों में अभिभाशन करेंगे और सत्र को उसे बुलाय जाने के कारणों से अवगत कराएंगे हर वर्ष संसत के पहले सत्र को ही बजट सत्र कहा जाता है यानि बजट सत्र के आरंब में संसत के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में राश्ट्रपती का अभिभाशन होता है इसके साथ की लोकसभा चुनाव के बाद पहले सत्र के शुरूआत में ही राष्टुपती के अभिभाषन के लिए संयुक्त बैचक का प्रावधान है अनुछेद 87 में जिस अभिभाषन का जिक्र है उसे राष्टुपती का विशेश अभिभाषन कहते हैं प्रेजिडेंट अड्रेस के बारे में समिधान में लिखा आर्टिकल 86, आर्टिकल 87 में ये प्रावधान है कि 87 में जब भी नई लोगसुभा के इलेक्शन होते हैं तो उसका पहला सेशन समविधान में एक और स्थिति का जिकर किया गया है जब संसत के दोनों सदनों की सयुक्त बैठक या संसत की किसी एक सदन में राश्ट्रुपती का अभिभाशन हो सकता है इसका प्रावधान अनुछेद 86 में किया गया है इसमें कहा गया है कि राश्ट्रुपति संसत के किसी एक सदन में या एक साथ समवेत दोनों सदनों में अभिभाशन कर सकेंगे और इस प्रयोजन के लिए सदस्यों की उपस्थिती की अपेक्षा कर सकेंगे हालांकि सम्विधान लागू होने से अब तक राश्ट्रपती ने अनुचेद 86 के तहट संसत की किसी एक सभा में या दोनों सदरों की समुक्त बैठक में अभिभाशन नहीं किया है अमूमन हम राश्ट्रपती के जिस अभिभाशन का जिक्र करते हैं वो अनुचेद 87 के तहट है अब बात राश्ट्रपती के अभिभाशन की विशेवस्तु की जिसमें सरकार की नीतियों का विवरन होता है इसलिए अभिभाशन का प्रारूप सरकार की ओर से तयार किया जाता है सरकार ही इसकी विशेवस्तु के लिए उत्तरदाई होती है राश्ट्रुपती के अभिभाशन में पिछले वर्ष के सरकार के कारे कलापों और उपलबधियों का जिक्र होता है इसमें महत्वपूर्ण, आंत्रिक और मौजूदा अंतराश्ट्रिय समस्याओं के संबंद में सरकार की ओर से अपनाई जाने वाली नीतियों की भी जलक होती है इसमें उन विधाई कारें का भी उलेक होता है जिन्हें उस वर्ष के दौरान होने वाले सत्रों में संसद मिलाने का विचार होता है इंटरनेशनल सिचुएशन के उपर हमारी राय क्या है और लेजिसलेशन आगे हम क्या करने जा रहे हैं ये एक प्रेजिडेंट का अड्रेस होता है जो जुरूरी करना होता है लोग सभा के लिए हर आम चुनाव के बाद पहले सत्र की दशा में राश्ट्रुपती, सदस्यों के शपत लेने और अध्यक्ष के चुने जाने के बाद संसत की दोनों सभाओं की सयुक्त बैठक में अभिभाशन करते हैं राश्ट्रुपती के अभिभाशन तक कोई दूसरा कारे नहीं किया जाता है राश्ट्रुपती का अभिभाशन सम्विधान के अधीन एक गरिम अपूर्ण और आपचारिक प्रक्रिया है अभी भाशन के सिलसले में कुछ आपचारिक ताओं का भी पालन किया जाता है दोनों सभाओं के सदस्य संसत भवन की केंद्री कक्ष में राश्ट्रपती के आगमन से कम से कम पांच मिनट पहले पहुँच जाते हैं सदस्यों से ये आशा की जाती है कि वे अभी भाशन के दौरान केंद्रिय कक्ष से बाहर नहीं जाएं राश्ट्रपती, राज़की बग्गी या कार में बैठ कर संसद भवन पहुचते हैं और द्वार पर राज्यसभा के सभापती, प्रधान मंतरी, लोकसभा ध्यक्ष, संसद्य कारे मंतरी और दोनों सदनों के महसचेव उनका स्वागत करते हैं इसके बाद राश्ट्रपती केंद्रिय कक्ष में जाते हैं राश्ट्रपती के केंद्रिय कक्ष में प्रवेश करने पर मार्शल राश्ट्रपती के आगमन की घोशना करते हैं माननिये सभासदों महा महेम राश्ट्रपती जी राश्ट्रपती के स्थान ग्रहन करने के बाद राश्ट्रपती हिंदी या अंग्रेजी में अभिभाशन करते हैं इसके बाद अभिभाशन का रुपांत्रन राज्यसभा के सभापती के द्वारा पढ़ा जाता है राश्ट्रुपती अभिभाशन को सभा की कारवाही का अंग बनाने और इसमें शामिल करने के लिए अभिभाशन की समापती के आदे घंटे बाद दोनों सभाओं में अभिभाशन की एक-एक प्रती महासचिव सभापटल पर रखते हैं राश्ट्रुपती के अभिभाशन के बाद संसत के दोनों सदनों राज्यसभा और लोकसभा में कारवाही में तै तिथी को इससे जुड़ा धन्यवाद प्रस्ताव पेश किया जाता है इसके बाद दोनों सदनों में इस पर चर्चा होती है। और चर्चा के बाद धन्यवाद प्रस्ताव को दोनों सदनों से मन्जूर किया जाता है। प्रस्तुत किया जाता है जिस पर संसत के सदस से चर्चा करते हैं। इसकी बाद दोनों सदनों में इस पर चर्चा होती है और चर्चा के बाद धन्यवाद प्रस्ताव को दोनों सदनों से मंजूर किया जाता है। इसकी बाद दूसरे सदस्य के जरिये इसका समर्थन किया जाता है। इस सभा में समवेत लोक सभा के सदस से राश्टुपती के उस अभिभाशन के लिए जो उन्होंने एक साथ समवेत संसत के दोनों सदनों के समक्ष देने की क्रिपा की है उनके अत्यांत आभारी है। राश्टुपती के अभिभाशन में शामिल विश्यों पर चर्चा के लिए राज्यसभा के नेता के परामर्ष से समय तै करते हैं। धन्यवाद प्रस्ताव पर ऐसे संशोधन भी लाए जा सकते हैं जिसे सभापती उप्योक्त समझें। राज्यसभा की नियमावली में कहा गया है कि सरकार की ओर से प्रधान मंत्री या अन्ने किसी मंत्री को चाहे उसने चर्चा में पहले भाग लिया हो या नहीं चर्चा के अंत में सरकार की स्थिती स्पष्ट करने का सामानने अधिकार है। सभापती को अधिकार है कि धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के लिए सदस्यों के भाशनों के लिए समय सीमा तय करे चर्चा के लिए तय दिनों में दोनों सदनों में अलग-अभिभाशन में शामिल विश्यों पर चर्चा होती है धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा काफी व्यापक होती है सदस्य राश्ट्रुये और अंतराश्ट्रुये सभी प्रकार की समस्याओं पर बोल सकते हैं जिनका उलेख अभी भाशन में नहीं होता उन मामलों में भी धन्यवाद प्रस्ताव में संशोधनों के जरिये चर्चा की जाती है ऐसे संशोधन और चर्चा की सीमा ये है कि सदस्य एक तो उन मामलों का उलेख नहीं कर सकते जिनके लिए केंद्र सरकार सीधे तोर पर उत्तरदाई है और दूसरा ये कि वो वाद विवाद के दौरान राश्ट्रुपती का नाम नहीं ले सकते इसके पीछे वजह ये है कि अभी भाशन की विशेवस्तू के लिए सरकार उत्तरदाई होती है राश्ट्रुपती नहीं राश्ट्रुपती के अभिभाशन पर धन्यवाद प्रस्ताओं में संशोधनों की सूचनाई राश्ट्रुपती के ओर से अभिभाशन दिये जाने के बाद दी जा सकती हैं संशोधन उन विश्यों के बारे में दिये जाते हैं जिनका उलेख अभिभाशन में किया गया हो चर्चा प्रस्ताव के प्रस्तावक के और से शुरू की जाती है। उसके बाद प्रस्ताव का समर्थक अपनी बात रखता है। इसके तुरंत बाद संशोधन निप्टाए जाते हैं और धन्यवाद प्रस्ताव मतदान के लिए रखा जाता है। इसके बाद धन्यवाद प्रस्ताव को सदन की मंजूरी मिल जाती है। वो रोलिंग पार्टी का एक कोई वरिष्ट सरस्य इसको इनिशेट करता है, शुरू करता है। और वो दूसरा कोई सेकंड करता है। धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के दोरान विभिन दलों के सांसद अपने विचार रखते हैं। सत्ता पक्ष के सांसदों के लिए ये सरकार की उपलबधियां गिनाने का मौका होता है। वहीं विपक्षी दल के सांसद सरकार की नीतियों में खामिया गिनाने के लिए अपने तर्क रखते हैं। दोनों सदन राष्टपती को धन्यवाद दे रहे हैं क्योंकि वह आये हैं और यहां बर आके हमें संभोधित किया है। इसलिए एक कर्टिसी है ये। तो इसलिए धन्यवाद प्रस्ताव दोनों सदन पास करते हैं। दोनों सदनों से धन्यवाद प्रस्ताव मंजूर होना जरूरी है। लोकसभा में धन्यवाद प्रस्ताव का पारित होना सरकार की नीतियों के प्रती सहमती माना जाता है। धन्यवाद प्रस्ताव मंजूर किये जाने के बाद लोकसभा स्पीकर एक पत्र के जरिये इसकी खूमत में इसी तरह की परमपरा थी। अभिभाशन से जुड़े धन्यवाद प्रस्ताव पर S.S.O. संशोधन नहीं लाने की परमपरा रही है। लेकिन कुछ मौके ऐसे भी आए हैं जब राज्य सभा में संशोधन को मन्जूरी मिली है। 1921 में पहली बार स्थापित किये गए केंद्री विधान मंडल के समय से चलिया रही है। लेकिन आजादी के बाद वर्ष 1950 में जब संविधान लागू हुआ तब संसत के तीन सत्र हुए। उस समय ये अनुभव किया गया कि राश्रुपती का अभिभाशन एक साल में तीन बा संशोधन के तहट ये प्रावधान किया गया कि राश्रुपती का अभिभाशन लोग सभा के लिए प्रतेक आम चुनाव के बाद होने वाले प्रतम सत्र के शुरुवात में और प्रतेक वर्ष के प्रतम सत्र के आरंभ में ही होगा। ये आते हैं और पार्लिमन का उदिखाटन करते हैं और पार्लिमन मेंबरों को संबोधित करते हैं ये सब है ये रिवाज ऐसे देशों में है ये सारे हमने इंगलेंट से हमारा ये सिस्टम इंगलेंट से लिया है गवर्मेंट आफ इंडिया का एक्ट था उसके तहट पहली संसत केंदरी संसत बनी थी तो वहां से जोईन सेशन है जो पालेमेंट का उसको एड्रेस करने का सिलसला चालू हुआ था और ये सिलसला लगातार चल रहा है और एक बार मुझे याद है कि राश्पती के सब्सक्राइब के वक्त में लेकिन 13 दिन में उनकी सरकार गिर गई थी तो धन्यवाद प्रस्ताव नहीं पारित हो पाया था राश्ट्रुपती के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव में संशोधन पेश किये जाने की बात करें तो इस बारे में लोकसभा और राजस सभा की नियमावली में प्रावधान किया गया है। सभा की नियमावली में प्रावधान किया गया है। इसके बाद लगातार दूसरे वर्ष 2016 में भी ऐसा ही मौका आया जब राजसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नभी आजाद ने राजस्थान और हर्याना में पंचायत चुनावों के लिए उम्मीदवारों की नियूनितम शेक्षने की योगिता निर्धारित किये जाने के संबंद में संचोधित प्रस्ताव पेश किया यह प्रस्ताव सुईकार किये जाने के बाद वोटिंग हुई जिसमें सदन में उपस्थित 155 सदस्यों में से 94 ने प्रस्ताव के समर्थन में वोट दिया था यहांबर जो बैटे हुए सदन के सलस्य हैं सारे राश्टरपती को अपना धन्यवाद देते हैं इस तरह का एक सिंपल एक मामूली सा प्रस्ताव है उसमें तो उसमें किसी तरह का संचोधिन की गुंजाइश नहीं है लेकिन हाउस के अंदर डिस चर्चा होती है और यह मोशन है तो कई लोग अपने जो विरोथ प्रकट करने के लिए की गौवर्मन की पॉलिसी क्योंकि रास्टरपती का इसके साथ कोई तालुक नहीं तो गौवर्मन की पॉलिसी है गौवर्मन की को कृटिसाइज करते हैं और गौवर्मन की जो विरोथ प्रकट करते हैं इसलिए वो अमेंडमेंट वगरा उसमें संशोधन वगरा पेश करते हैं इससे पहले भी तीन बार सदन में ऐसे मौके आए जब धन्यवाद प्रस्ताव में संशोधन हुआ सबसे पहले 1980 में जिनता पार्टी की सरकार के दोरान CPI सांसद भूपेश गुप्त राज्य सभा में संशोधन का प्रस्ताव लाए थे उन्होंने तर्क दिया था कि अभी भाशन में विधान सभाओं में दल बदल और उन्हें भंग किये जाने संबंदी प्रयासों का जिक्र नहीं किया गया है दूसरा मौका आया 1989 में राश्री मोर्चा की सरकार में जब एक साथ छे संशोधन पार्यत किये गए इनमें राम जन भूमी बाबरी मस्जिद विवाद और इसे सुलजाने के प्रस्तावित उपाए, राजे सरकारों को अस्थिर करने के प्रयासों से जड़ा मुद्दा, काम के अधिकार को मौलिक अधिकार के तोर पर सुनिश्चित करने से जड़ा मामला और भारत शुदंक का समझोते से जुड़े विशय शामिल थे। साथी आननपुर साहिब प्रस्ताव संबंधी मुद्दे और 1989 में कुछ आतंकियों को रिहा किये जाने का मुद्दा भी शामिल था। इसला किया था। इसला किये जाने का मुद्दा भी शामिल थे जाने का मुद्दा भी शामिल थे।